दोस्तों, ये तो आप जानते होंगे कि एक निश्चित समय के बाद सब कुछ बदल जाता है, चाहे वो कोई भी चीज क्यों ना हो इस ब्रह्मांड की। और ऐसे ही समय के साथ साथ युग भी बदल जाता है और फिर एक नए युग का आरंभ होता है, जैसे अभी कलयुग चल रहा है और इसके अंत के बाद एक नया युग यानी सतयुग की शुरुआत होगी। लेकिन दोस्तों, आप शायद ही जानते होंगे कि एक युग के बाद दूसरा युग शुरू होता है, लेकिन ये युग बदलते कैसे हैं और इनमें अंतर क्या होता है, ये आप नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों, सनातन धर्म में युगों के विस्तार में बताया गया है। इसमें समय की ऐसी गणनाओं का जिक्र किया गया है जिसे आज भी वैज्ञानिक ढूंढ रहे हैं। इसमें 4 कालखंडों के बारे में बताया गया है, तो आइए इन्हें थोड़ा विस्तार से समझते हैं। दोस्तों, कालखंड के 4 चक्रों में पहला युग सतयुग माना जाता है, जिसका कुल समय 17,28,000 साल का होता है। इस युग को सभी युगों में सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। इस युग की खास बात यह है कि जीवन की उत्पत्ति के बाद स्वयं देवता मनुष्य को शिक्षा देते हैं और इस युग में मनुष्य का मानसिक स्तर उच्च स्तर तक पहुंच जाता है, यानी इस युग में शिक्षा तप और मानसिकता की होती है। बात करें अगर इस युग में इंसान की आयु तो 1000 से 1 लाख साल तक हो सकती है, क्योंकि मनुष्य मानसिक ज्ञान पा लेता है। इस युग में कोई एक दूसरे से झूठ नहीं बोल पाता, क्योंकि मानसिक ज्ञान पा लेने के बाद हर मनुष्य का दिमाग एक दूसरे से जुड़ जाता है और इसी वजह से उन्हें बात करने के लिए कई बार तो बोलने की जरूरत तक नहीं पड़ती। एक दूसरे का मन पढ़ लेने वाला व्यक्ति झूठ बोल ही नहीं सकता। ये एक ऐसा युग है जहां झूठ होता ही नहीं है और इसी वजह से इसे सतयुग कहा गया है। इस युग में कोई बीमारी नहीं होती, क्योंकि मानसिक स्तर को उच्च स्तर तक पहुंचाने वाला मनुष्य बॉडी की सेल्स की पूरी जानकारी रखते हैं, तब उन पर कोई वायरस या डिजीज असर नहीं करती। सतयुग के 4 स्तंभों का पहला स्तंभ तप होता है। धर्म के 4 स्तंभ है: तप, सच्चाई, शुद्धि और दया। इन्हीं स्तंभों से ही सतयुग को स्वर्ण युग भी कहा जाता है। जैसे जैसे युग बदलते हैं, ये स्तंभ कम होने लगते हैं। सतयुग में भगवान विष्णु ने 4 बार अवतार लिया: मत्स्य अवतार, कूर्म अवतार, वराह अवतार और नरसिंह अवतार। इस युग में वेदों का ज्ञान हर मनुष्य के पास होता है और हर मनुष्य का चरित्र एक देवता के समान होता है। लेकिन परिवर्तन समय का वो भाग होता है जो हमेशा इसे चलाए रखता है, निरंतर यह आगे बढ़ता रहता है। सतयुग भले ही एक आदर्श युग है, लेकिन अंत तो इसका भी होता है और इसके बाद जन्म लेता है एक नया युग, जिसे हम कहते हैं त्रेतायुग। त्रेतायुग, इस युग को रजत युग यानी सिल्वर युग कहा जाता है। इसमें ज्ञान बंटना शुरू हो जाता है। जैसे सतयुग में हर मनुष्य के पास वेदों का ज्ञान होता है, हालांकि वो लिखित अवस्था में नहीं बल्कि मानसिक अवस्था में होता है। त्रेता युग में वेदों को भी 4 भागों में बांट दिया जाता है, क्योंकि मनुष्य का मानसिक स्तर ही क्षीण होने लगता है। मानसिक स्तर का सर्वोच्च न रहने के कारण शरीर भी विकारों से भरना शुरू हो जाता है। इसका सबसे बड़ा कारण है धर्म के चार स्तंभों में से एक स्तंभ का कम हो जाना। त्रेतायुग में तप को छोड़ दिया जाता है और तप से ही हर मनुष्य की मानसिकता परमात्मा से जुड़ी होती है। लेकिन इस युग में तप को जीवन के लिए जरूरी नहीं समझा जाता। इसी वजह से मनुष्य में मतभेद होना शुरू हो जाता है। इस युग में विचारों का आदान प्रदान लिखित या बोलकर करना शुरू हो जाता है। फिर भी इस युग को सच्चाई और शुद्धि अपने स्थान पर बनाए रखती है। इस युग में भगवान विष्णु के तीन अवतार हुए, वामन, परशुराम और राम अवतार। श्री राम को इस युग का आदर्श पुरुष कहा जाता है, क्योंकि वो धर्म के तीन स्तंभों की मर्यादा बनाए हुए थे, यानी शुद्धि, सच्चाई और दया। त्रेतायुग का कुल समय 12,96,000 साल का होता है और श्री राम भी त्रेतायुग के अंत के समय में ही अवतरित हुए थे। त्रेतायुग के अंत के समय धर्म का दूसरा स्तंभ भी निष्क्रिय होने वाला होता है, यानी शुद्धि। इस युग में मनुष्य की आयु 10,000 साल तक होती है। इस युग में तप न होने के कारण ज्ञान स्रोत केवल वेदों में रह जाता है। इसी कारण वेदों का ज्ञान रखने वाला ज्ञानी कहलाता है। इस युग से ही इंसान की आयु कम होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि मनुष्य तप को नहीं मानता और शारीरिक विकार और बीमारियां आयु को कम करने लगती हैं। मानसिक स्तर गिरने के कारण ही भौतिक मोह भी बढ़ने लगता है। इस युग में राज्यों का राजपाट का निर्माण होना शुरू हो जाता है। फिर भी युद्ध जीवन के लिए अच्छा माना जाता है। इस युग में जीवन के नियम बनाने शुरू हो जाते हैं और इस युग में पुराणों व शास्त्रों का निर्माण होता है, क्योंकि ज्ञान को मानसिक स्तर तक आगे नहीं बढ़ाया जा सकता तो इसे लिखित रूप में सुरक्षित रखा जाता है। इसके बाद आता है द्वापर युग। द्वापर युग के धर्म के दो स्तंभ कम हो जाते हैं। एक ऐसा युग जब मनुष्य मानसिक शांति से ज्यादा भौतिक सुख को अहम समझने लगता है, जब शक्ति को ज्ञान से बढ़कर समझा जाने लगता है। द्वापर युग को भौतिक ज्ञान के विस्तार वाला युग कहा जाता है। इस पूरे युग का समय 8,64,000 साल का होता है। इस युग में धर्म के दो स्तंभ बचते हैं, सच्चाई और दया, जबकि इसकी शुरुआत से ही तप और शुद्धि का त्याग हो जाता है। इस युग को सिर्फ सच्चाई ही बचा कर रखती है और इसका उदाहरण है महाभारत का युद्ध, जिसमें मन की शुद्धि न होने के कारण आपसी बैर पैदा हो गए, लेकिन सच्चाई ने सबको बांध कर रखा। इस पूरे युद्ध में अस्त्र शस्त्र और ईर्ष्या का भाव हुआ, लेकिन फिर भी किसी ने सच्चाई का त्याग नहीं किया। कौरवों और पांडवों में युद्ध हुआ, लेकिन वो भी नियम के तहत हुआ। इस युग में चार वेदों का ज्ञान किसी के पास नहीं होता। इस युग में ज्ञान बहुत कम लोगों के पास रह जाता है, इसलिए ईश्वर के अस्तित्व पर भी सवाल उठाए जाते हैं। इस युग में मानसिक ज्ञान नहीं होता तो भौतिक कार्यों से ही जीवन यापन शुरू हो जाता है। इस युग में वर्णों का निर्माण होना शुरू होता है। वर्ण यानी जो व्यक्ति जिस तरह का कार्य करता है उसके पास कितना ज्ञान है, उससे वर्ण को निर्धारित कर लिया जाता था। इसी शब्द को आगे कलयुग में जाति में बदल दिया गया।
कार्यों से चार वर्णों का निर्माण हुआ, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। हर नए जन्मे बच्चे को शूद्र की श्रेणी में रखा जाता था और जीवन में वह क्या कर पाता था उससे वर्ण निर्धारित होते थे। जैसे विदुर शूद्र के घर जन्म लेकर हस्तिनापुर के मंत्री बने और ब्राह्मण कहलाए। इस युग में भगवान विष्णु के दो अवतार हुए, जबकि कई पुराणों में सिर्फ एक ही अवतार हुआ। इस युग में ज्ञान के क्षीण होने पर स्वयं ईश्वर अवतरित होकर ज्ञान देते हैं, जैसे कि श्री कृष्ण ने श्रीमद् भगवद गीता का ज्ञान दिया था। इस युग में मनुष्य की आयु कम होकर 1000 साल रह जाती है, लेकिन शक्ति के लिए किए गए युद्ध से यहां तक कोई भी पहुंच नहीं पाता है। इस युग के अंत के समय से ही बीमारियां नए नए रूप लेना शुरू कर देती हैं, क्योंकि मनुष्य का शरीर ज्ञान और नियंत्रण से भी दूर होना शुरू हो जाता है। इस युग में शक्ति प्रदर्शन और सुख के लिए युद्ध होते हैं और मनुष्य के जीवन का महत्व कम हो जाता है। फिर भी इस युग में दया और सच्चाई इसे बांधे रखती है। इस युग में साधना का ज्ञान भी अंत आते आते पूरी तरह से लुप्त हो जाता है और इस युग का अंत भी तब हुआ जब श्री कृष्ण ने धरती लोक को छोड़कर वैकुंठ की ओर प्रस्थान किया और इसके बाद शुरुआत हुई अंतिम युग की, जिस युग में हम और आप जी रहे हैं, यानी कि कलयुग की। कलयुग को सबसे अंधेरा युग कहा जाता है, क्योंकि इस युग में न सिर्फ ज्ञान लुप्त होने लगता है बल्कि ज्ञान स्रोतों में भी छेड़छाड़ की जाती है। ज्ञान ही मोक्ष का रास्ता होता है। ऐसे ऐसे साहित्य लिखे जाते हैं जिससे मनुष्य पथ भ्रष्ट हो जाता है, लेकिन अगर ज्ञान अधूरा और गलत हो तो विनाश की तरफ ले जाता है। जिस तरह से द्वापर युग के धर्म के दो ही स्तंभ रह जाते हैं, कलयुग तो इससे भी बुरा होता है, क्योंकि इसमें धर्म का एक ही स्तंभ रह जाता है और वह है दया। न तो तप रहता है, न शुद्धि और न सच्चाई का अंत तो द्वापर युग के बाद हो गया था। सिर्फ दया के भाव में ही मनुष्य को जीवन का मकसद पता चलता है। इस युग का कुल समय 4,32,000 साल का होता है। कलयुग में ज्ञान किसी के पास नहीं रहता, क्योंकि पुराणों में गलत जानकारी को मिलाया जाता है। इसलिए श्री कृष्ण ने श्री भगवत गीता का ज्ञान हमें दिया और लुप्त ज्ञान को दोबारा जागृत किया। कलयुग के पहले 10,000 साल को सबसे बेहतर कहा जाता है, लेकिन इसके बाद अंधेरा युग आता है और इस युग में अध्यात्म ही खत्म हो जाता है। इस युग में सिर्फ भौतिक ज्ञान को ही सच माना जाता है, जैसे अक्सर आजकल लोग कहते हैं वैज्ञानिक प्रमाण क्या है, इसलिए भी भौतिक ही किए जाते हैं। इसलिए इसमें आविष्कार भी भौतिक ही किए जाते हैं। जैसे आज हमने टीवी, मोबाइल बना लिया, मेडिसिन बनाई, लेकिन एक भी आविष्कार मानसिक स्तर तक नहीं किया। यानी हमने अब तक सबकॉन्शियस माइंड को एक्सेस करने का एक भी तरीका नहीं ढूंढा। इस युग के अंत तक मनुष्य की आयु 10 से 50 साल तक रह जाएगी। निर्माण ही विनाश का कारण होगा। एक देश जब तरक्की करता है तब दूसरा देश उसे गिराने में लग जाता है। युद्ध आम बात हो जाती है। मनुष्य के पास सब कुछ होते हुए भी मन की शांति नहीं होती।
कई पुराणों में इस युग में दो विष्णु अवतार बताए गए हैं, जबकि किसी में एक ही अवतार कल्कि अवतार बताया गया है। कल्कि कलयुग के अंत के समय आएंगे और अधर्म का अंत करके दोबारा से सतयुग में ले जाएंगे। इससे पहले अधर्म अपनी जड़ें चारों तरफ जमा लेगा और ऐसा तांडव मचाएगा कि पूरा विश्व देखता रह जाएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।